स्वागत है आप सब लोग का मेरे दिल से दिल्ली के सीरियस के एपिसोड फोर में and I am in दिल्ली हाड let's go and explore together so abhi मैं खड़ी हूँ एक silver jewelry के shop के सामने and you all know how much I love jewellries यहां के select करते हैं कुछ jewelry which is purely made of silver let's go so मैंने यह ले लिये हैं tops pure silver के and this is shop number 25 जहां से आप shop कर सके हैं authentic silver jewelry and the designs are really awesome so दिल्ली हाड डेली का one of the most popular handicrafts market है जहां पर आप दो हर स्टेट से वहां की unique handicrafts मिलेंगे plus यहां पर खाने का scene भी बहुत लेटर जो मैं आपको आगे वीडियो में दिखाने वाली हूँ so let's go so मैं आ गई हूँ एक और jewelry shop पे and मुझको यह काफे time से चाहिए थे कड़े जो काफी जादा सुन्दर लगते हैं तो मैं इनसे price पूछ रही हूँ देखती हूँ अगर मेरे budget में होगा तो मैं जरूर लोगी and I'll let you know so अभी मैं खड़ी हूँ एक बहुत ही unique concept बाले stall के सामने यहां पर है सारी handmade clocks आप देख सकते हैं बहुत जादा सुन्दर है और यह जो इनकी designer है वो भी बैठी है सुची अगरवाजी हमने उनसे भी काफी बात कि और शी टोल्डस कि उन्होंने सारी खुद बनाई है तो यह stall जब भी आप दिल्ली हाट आए जरूर चेक आउट करें आपको पता है कि how much I am fond of healthy food और यहां पर मुझे दिख गए हैं बीट रूट चिप्स जो कि अभी मैं करने वाली हूं टेस्ट और यह बेट हैं और बीट रूट के हैं सो दे कॉंब इस पर्फेक्ट वाव यम उसे हम जरूर खरीदेंगे और और कुछ है हल्गी रागी रागी चिप्स वाव मतलब यहां से स्नैक्स खाव लेज वगरा सब से लें गिल्ट फ्री यू कैं एंजोई प्राइस का पता लगा सकते हो इसे छोटा पाकेश इसे छोटा अपने साब से ले सकते हैं चलो कुछ तो लेकी जाएंगे हाथ में है करे लेके चिप्स इसके छोटा दिखाने है भाई हो इसके परी मुझे फ्राइड यह फ्राइड है यह एर फ्राइड है पर कडवापन आ रहा है बारा है लेकि असरी कलेला ही लग रहा है इस रिली गूट और कुछ है फेल्दी में और वो यह खालिया अभी पालक है अभी मैंने खाय थे बागी पालक है इनके सीजनिक बहुत तकड़ी है भाई सब्सक्राइड है इनके पैकेट्स बहुत बढ़े है इनको ग्राम के साथ से देना चाहिए बट कुछ ना कुछ लेकर जाते हैं और मेली है यूनीक काफी यूनीक यह है मखाने के चिप भाई बहुत टेस्ट है यह तो भी मेरे हाथ में ओट के चिप भाई बहुत यूनीक चीज़े हैं सीवन इनका शॉप नंबर है दू चैक इट आउट यह भी बहुत यह हैं पर महंगा बहुत है गजब की गजब चीज़े निकले जा रही है इनके शॉप पे यह है कीनुवा चिप्स यह थोड़े अंडर सीजन लगे मेरे को बट नंदलेस हाई सोर्स ऑफ प्रोटीन तो भाई बढ़िया है पटेटो स्पिनेच यह लो अब आई नहीं एक वेराइटी पटेटो स्पिनेच बहुत तेस्टी है यह अचली वाव मजा आगया वही इस कड़क्ती थंड में मैं थाने वाली हूँ कड़क्ती सौप्ती क्योंकि थंड में थंडी चीज़े थाने का मजा ही अलाग है कौन कौन जे फ्लेवर है मिक्सी बेगो अगर आप इंट्रस्टेड हो लद्दाक आशक नहीं गए हो मेरी तरह और बहुत जादा इंत्रीक्ड हो आगे कल्चर को जानने के लिए तो इस यह जगह ज़रूरा हम तो यह सोच कहते कि हम लद्दाक जा रहे है है बट यहीं पर हमें दिख गई थी लखनोई चिकन करी वर्क की कुड़ों की शॉप और हमने ले लिया है बहुत ही ऑसम कुड़ता अब ही में आ गई हो एक बहुत यूनीक जगह जहां पर सारे जूटके से बनी हुई चीज़ें जैसे की बैक्स परनीचर लैंप्स मतलब अलग ही जादा खुबसूरती है इन में तो भाई यूनीक चीज़ें अगर आपको चाहिए तो दिल्ली हाट इस दा प्लेस थोड़ी इसे एक्सपेंसिव होती है बट क्वालिटी वाइस इट इस ग्रेट अगर आई में अजर पड़ी है बहुत ही यूनीक शॉप पर जहां पर यह बहुत ही ज्यादा डिजाइनर काहिए तो आई में गूंग तो ट्राइवन आई थिंक यह काफी स्मार्ट लग रही है इंकी प्राइस पूछते हैं और कुछ ना कुछ यहां से लेते हैं अपर चीजे काफी सुन्दर हैं बट इस बिट एक्सपेंसिव बैक्स गो अप्टो प्र थाउजन रुपीज जो हैंड पेंटिंग वालें बट काफी सुन्दर अब इस अब बजट आप अभी मैं पहुच गहीं तमिल नाडू बिना फ्लाइट लिए बिना ट्रें लिए यह मैजिक हो सकता है से बिली हाट में जी हां दोस्तों मैं आप यहां थामिल नाडू और मैंने ओर खर लिया है एक फिल्टर कॉफी और एक पोडी इडली की फ्ले आप यहां वहीं की होके रम जाती हूं तो इसको देशी स्टाइल से पीएंगे हंडा करके अब आप अब वाके में फिल्टर कॉफी सारे कैपेचिनो लाटे सब की बैंट बजा सकती है इतनी टेस्टी होती है और दिल्ली हाट की वादियों में इतना अच्छा लग रहा है बहुत फिल्गूड आ रहा है और बहुत मजा रहा है तो मैं जब एंटर किया था तो मुझे कड़े पसंद आ रहे था है तो फाइनली मैंने ये कड़ा ले लिया है जो मुझे काफी सुंदा लग रहा है तो कॉमेंट सेक्शन बताना कैसा लग रहा है मुझे काफी पसंद आया और थोड़े एक्सपेंसेव है I agree बट इस पर मेरा मन आ गया तो कैसा लगा आप सब लोको मेरे दिल से दिली का ये वाला एपिसोड फ्रॉम दिली हाट मुझे तो काफी जादा मज़ा आया और मैंने अपनी सारी फेवरिट चीजे खरीदी और खाई तो अगर आपको ट्रूली एक बहुत ही बढ़िया एक्सपेंस चाहिए विदिन दि बहार जाने में अलस आता है तो डिली हाट जरूर आए और देटरिन कुछ गमाऊंगे इन सीजन क तू टिल गस्तेटरिश मुद्ग्टिन शेर माइब फोर्सट्र्णुर्व के चैनल शेर माई वोडिईोस दिल से दिली एंड़ से यह जूसरिस говорит है और भी बहुत अछिए from different country तड़ा